हेलो फ्रेंड्स, मैंने आपको पिछली वीडियो में matchstick pattern को समझाया है, जिसमें मैंने एक formula लिखा था। वो formula है number of matchstick required equal to two multiply number of L, जिसमें मैंने नंबर ऑफ एल की जगह एन लिखने के लिए कहा था। तो यहाँ पर टू एन हो जाएगा। इसमें जो टू है वो कांस्टेंट है और जो एन है वो वेरिएबल है। और आपको पता ही है कि कांस्टेंट में वैल्यू फिक्स होती है और वेरिएबल में वैल्यू चेंज होती रहती है। यहाँ एन में आप कोई भी संख्या लिख सकते हैं। एन की जगह पर हम लिख सकते हैं one two three four five and so on. इस formula का यूज करके हम कितने number of matchstick required हैं हम बता सकते हैं बिना कोई matchstick pattern का टेबल बनाए हुए। जिस तरह हम matchstick pattern का यूज करके एल लेटर को बनाए हैं, वैसे ही हम और भी अल्फ़ाबेटिक लेटर्स को बना सकते हैं। जैसे हमें सी लेटर को बनाना है, सी लेटर का पैटर्न हम कुछ इस तरह से बनाएंगे। सी लेटर में हमें थ्री matchstick pattern का यूज करना पड़ेगा। देखिए वन टू थ्री, इसका हम टेबल बनाकर समझते हैं। देखिए टेबल में दिया है number of C and number of matchsticks required. इसमें अगर हम वन सी का पैटर्न बनाते हैं तो नंबर ऑफ सी में हम लिखेंगे वन और हमें थ्री मैच स्टिक्स की रिक्वायर्ड होगी। अगर हम टू सी का पैटर्न बनाते हैं तो इसमें हमें सिक्स मैच स्टिक्स की रिक्वायर्ड होगी। इसी तरह अगर हम यहाँ थ्री सी के लिए देखें तो यहाँ पर हमें नाइन मैच स्टिक्स की रिक्वायर्ड होगी, फोर के लिए ट्वेल्व होगी एंड फाइव के लिए फिफ्टीन होगी। इसी तरह से आगे तक हमको पता चलता जाएगा। ओके फ्रेंड्स, इस तरह से हम सी पैटर्न का टेबल बनाकर नंबर ऑफ मैच स्टिक्स रिक्वायर्ड पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।